क्या आपको पीरियड्स में workout करना चाहिए? Hi guys welcome back to the channel and आज हम डिस्कस करेंगे कि आपको आपके पीरियड्स में workout करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। अगर करना चाहिए तो किस तरीके के एक्सरसाइज करना चाहिए, एक्सरसाइज के क्या क्या benefits हो सकते हैं पीरियड्स के टाइम और किस केस में आपको एक्सरसाइज नहीं करना चाहिए। Menstrual cycle को भी बहुत ही बेसिक तरीके से समझने की कोशिश करेंगे एंड देखेंगे ट्रेनिंग से Menstrual cycle का क्या रिलेशन है। मैं आपको बहुत ही श्योरली बोल सकता हूँ कि इस वीडियो के एंड तक अगर आप मेरे साथ रहते हो तो I am pretty much sure कि आपको बहुत ही अच्छे से अपना क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा and you can apply it in your training regime. तो यार सबसे पहले तो हमें Menstrual cycle का बेसिक समझना बहुत ज़रूरी है। Menstrual cycle 28 डेज का साइकिल होता है जिससे हर फीमेल को गुजरना पड़ता है। अब ये 28 डेज ज़रूरी नहीं कि एग्जैक्टली 28 डेज ही हो, यह डिपेंड कर सकता है फीमेल टू फीमेल, थोड़ा ज़्यादा या थोड़ा कम भी हो सकता है, बट जनरली 28 डेज हम लेकर चलते हैं। 28 डेज में 14 14 डेज के दो फेजेस होते हैं। पहला 14 डेज का जो फेज होता है उसे हम बोलते हैं फॉलिक्यूलर फेज, जहाँ पर एग का प्रोडक्शन होता है, एंड दूसरा 14 डेज जिसे हम बोलते हैं ल्यूटियल, यहाँ पर एक फेलोपियन ट्यूब में जाता है फॉर रिप्रोडक्शन पर्पसेस। अगर ये एग रिप्रोड्यूस नहीं होता है तो उसके बाद जो इनर लाइनिंग होता है जिसे हम एंडोमेट्रियम भी बोलते हैं वो स्ट्रेड हो जाता है एंड उसके बाद ब्लीडिंग होता है जिसे हम पीरियड्स भी बोलते हैं या मेंस्ट्रुएशन भी बोलते हैं। अब ये दोनों फेजेस में बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस हैं जिससे फीमेल्स को गुजरना पड़ता है। दो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हार्मोन हैं एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरॉन। ये भी बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट करता है during the 28 days of menstrual cycle. तो ये पहला 14 डेज का जो टाइम पीरियड होता है जिसे हम फॉलिकुलर फेज बोलते हैं, वहाँ पर फीमेल जनरली थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग फील करती हैं compare to the next 14 days. अब जितने भी पीएमएस का प्रॉब्लम्स आता है, चाहे वो आपका क्रैम्प्स हो गया, चाहे वो आपका हंगर हो गया, चाहे वो आपका ब्लोटिंग हो गया, ये सारी प्रॉब्लम्स फीमेल्स को ज़्यादातर ल्यूटियल फेज में ही होती हैं एंड मोस्टली ये आपका लेट ल्यूटियल फेज में होती हैं, just before the start of their periods. And ये बहुत ज़्यादा इसलिए भी होता है because of progesterone and estrogen. तो ये तो हो गया बेसिक्स Menstrual cycle का। अब हम देखते हैं कि Menstrual cycle का आपके ट्रेनिंग पे क्या इफेक्ट हो सकता है, जो कि हमारा पूरा पर्पस है इस वीडियो का। तो इसके लिए हम एक मेटा एनालिसिस उठाकर देख सकते हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट मेटा एनालिसिस है, जो कि 2021 में रिलीज हुआ था, जिसमें ऑलमोस्ट पाँच पांच स्टडी को कंपेयर किया गया था, जिसमें ओवरऑल लगभग 415 सब्जेक्ट्स को स्टडी किया गया है। अब उसके थोड़ा सा कंक्लूजन्स को हम देखते हैं। यार उसका कंक्लूजन बेसिकली बहुत ही सिंपल टर्म्स में अगर आपको मैं बोलूँ तो वो यही कंक्लूड करता है वो स्टडी कि बहुत ज़्यादा इंडिविजुअल वेरिएशंस हैं। किसी इंडिविजुअल के लिए पीरियड्स के टाइम पे workout करना सही होगा, किसी के लिए नहीं होगा, बट जनरली स्पीकिंग आप सभी workout कर सकते हो पीरियड्स में, ऐसा नहीं कि आप नहीं कर सकते हो। But if you are someone जिसे पीएमएस बहुत ज़्यादा सिम्टम्स आते हैं बिफोर योर पीरियड स्टार्ट्स, बहुत ज़्यादा क्रैम्प इश्यूज होते हैं, बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होता है इन योर पीरियड्स, या आपको हंगर लेवल बहुत ज़्यादा स्पाइक रहता है, बहुत ज़्यादा हंग्री फील करते हो आप, ब्लोटिंग बहुत ज़्यादा होता है, इनिशियल डेज में ब्लड शेडिंग बहुत ज़्यादा होता है, तो आपको workout अवॉइड करना चाहिए अगर आप उस पॉपुलेशन ग्रुप से बिलोंग करते हो तो। इंडिविजुअल लेवल पे आपको देखना होगा कि आपका सिम्टम्स कैसा है एंड आप उस सिम्टम्स के साथ workout कर सकते हो कि नहीं। यहाँ पर मेरे से प्रैक्टिकल टेक अवे आप ये ले जा सकते हो कि आप अपने पीरियड्स को ट्रैक करो, आप ट्रैक करो कि आपका Menstrual cycle कितने दिन का है, आप ट्रैक करो कि आपके सिम्टम्स क्या-क्या आ रहे हैं एंड उस बेसिस पे आप डिसाइड कर सकते हो कि आपको workout करना है कि नहीं। इनिशियली अगर आपका पीरियड स्टार्ट हो रहा है तो पहले दो तीन दिन तक अगर आप नहीं workout करते हो that's is completely fine, उसके बाद आप करना स्टार्ट कर सकते हो। बट if you want आप इनिशियल डेज पे भी workout कर सकते हैं, that's perfectly fine. If you are fine with that pain, if you are fine with the symptom, if you don't feel that much of symptoms, you can perfectly workout. It depends completely on you. Simple है, अगर आप अच्छा फील करते हो तो workout करो। अब आप थोड़े से वेरिएशंस अपने ट्रेनिंग वॉल्यूम पे कर सकते हो, अपने इंटेंसिटी पे कर सकते हो। आपको अगर स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करने का मन नहीं कर रहा है तो आप, मैंने जो देखा है कि यार जितने भी मेरी फीमेल क्लाइंट्स हैं, अगर उनको स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करने का मन नहीं कर रहा होता है, बहुत बार ऐसा होता है कि आपको मन नहीं करेगा जब आप अपने स्टार्टिंग में हो पीरियड्स के पहले कुछ दिन में हो। So what you can do is you can do stretches, that is completely fine, that will help you to have a healthy period. अब यार देखो, आपको खुद के लिए फिगर आउट करना पड़ेगा कि आपके लिए कौन सा एक्सरसाइज बेस्ट वर्क करता है। लाइट कार्डियो आप कर सकते हो, आप वॉकिंग कर सकते हो, जॉगिंग कर सकते हो, बहुत लाइट इंटेंसिटी पे आप स्ट्रेचिंग कर सकते हो। It is a game changer, you can do it. Almost all the females are fine doing stretches and walking and light cardio, no problem at all. But if you feel problem, if you are someone who, who, who face symptoms at a very big scale, then it is better to avoid. That being said, अगर हम बात करें कि benefits क्या-क्या होते हैं periods में workout करने का, so there are lot of benefits. आपका endorphins release होता है आपके body में, जिससे आपको अच्छा feel होता है, आपका stress release होता है, आप better feel करते हो, आपका bloating कम होता है, and there are lots and lots of benefits, but you have to see on your personal level if you are capable of working out or not. So that being said guys, hope आपको आंसर मिल गया होगा इस वीडियो का। मैंने बहुत शॉर्ट एंड क्रिस्प रखा है इस वीडियो को। नेक्स्ट वीडियो में हम बात कर सकते हैं कि, अ, डाइट और आपका Menstrual cycle का क्या रिलेशन होता है, उसको हम और ज़्यादा डिटेल में डिस्कस कर सकते हैं। तो if you want that video, just let me know in the comment. See you in the other video, till then bye bye.